Hello students, welcome to RG Studio. My name is Rahul, I am a teacher. इस वीडियो में मैं आपको national sugar institute, जो कि कानपुर में है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंस्टीट्यूट है, यहाँ पे जॉब ओरिएंटेड अलग अलग कोर्सेज होते हैं। तो इस वीडियो में national sugar institute Kanpur के शुगर इंजीनियरिंग कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो ये प्रोस्पेक्टस है 2023 का, और इसके लिए जो एडमिशन्स फॉर्म है, अब अक्टूबर, ये जो एडमिशन्स फॉर्म है 2024 के लिए, ये मई 2024 में आ सकते हैं और एंट्रेंस एग्जाम जुलाई 2024 में हो सकता है। तो इस संबंध में मैं आपको जानकारी दूंगा। National sugar institute Kanpur and ISO 9001 2015 certified institute. तो इस संबंध में आपको जानकारी दी जाएगी। और मैं आपको बताना चाहूँगा, जो candidates national sugar institute Kanpur के विभिन्न कोर्सेज के एंट्रेंस के लिए तैयारी कर रहे हैं, ANSI, ST, NSI, SE, DFAT, DSPMM, DIPC, DQCES, SECC, SBCC, CCQC और अदर कोर्सेज के एंट्रेंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और इसके लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के PDF notes लेना चाहते हैं, वो 9411513974 पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए एक WhatsApp group बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियोज मिलते रहें और विभिन्न जॉब्स और एडमिशंस के लिए जो नए अपडेट्स आते हैं उसकी जानकारी मिलती रहे। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पे जानकारी दी जा रही है national sugar institute Kanpur पे ISO 9001 2000 certified institute है ये। इसमें जो कोर्स होता है ANSI SE course, इस वीडियो में मैं इसके संबंध में जानकारी दूंगा। तो ये national sugar institute Kanpur का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, यहाँ पे दे रखा है। और तो शुगर इंजीनियरिंग से संबंधित जो मेन इंफॉर्मेशन है वो दी जाएगी ताकि वीडियो बहुत अधिक लंबा ना हो। यहाँ पे डिटेल ऑफ कोर्सेज दे रखी हैं। The institute provides facilities for training the students in sugar technology, sugar engineering, industrial fermentation and alcohol technology etcetera. Age limit for all courses, जो एज लिमिट होती है इसमें फॉर इंडियन कैंडिडेट 35 ईयर्स तक होती है और फॉर फॉरेन कैंडिडेट 38 ईयर्स तक। और एकेडमिक ईयर होता है इसमें from 1 July to 31 May. The details of the course of study are given below. तो ये डिटेल्स है। Post graduate diploma course कोर्स है यहाँ पे, कोर्स का नेम है, ड्यूरेशन है, minimum qualification academic, all educational qualification should be from recognized institute, school, college, polytechnic और यूनिवर्सिटी। एक्सपीरियंस है, number of seats, vertical reservation, general schedule caste 15%, schedule tribes 7.5%, OBC 27%, EWS 10% total. Horizontal reservation है, रूरल 15%, डिफेंस 5%, फिजिकली चैलेंज और scope. ANSI SC post graduate diploma course of associateship of National Sugar Institute in sugar engineering. तो फुल फॉर्म है इसकी post graduate diploma course of associateship of National Sugar Institute in sugar engineering, 1.5 academic year। तो 1.5 साल का ये कोर्स है। एलिजिबिलिटी जो इसमें चाहिए, बैचलर डिग्री और AMIE from the institutions of engineers India in mechanical, production, electrical and electronic. तो इसमें बैचलर डिग्री होनी चाहिए, AM या फिर AMIE होनी चाहिए from the institutions of engineers, institutions of engineers से इंडिया। ये जो डिग्री है ये मैकेनिकल या प्रोडक्शन या इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक में होनी चाहिए। और इसमें एक्सपीरियंस की, इसमें एक्सपीरियंस कंपलसरी नहीं है। टोटल जो सीट्स हैं इसमें 40 सीट्स हैं। जो रिजर्वेशन है जनरल के लिए 16 है, SC के लिए 6, ST के लिए 3, OBC के लिए 11, EWS के लिए 4, टोटल 40 सीट्स हैं। रूरल के लिए 6 सीट्स हैं, डिफेंस के लिए 2 और फिजिकली चैलेंज के लिए 1। और इस कोर्स का जो स्कोप है यह है diploma holders of this course are usually appointed to the post of engineer. तो इसके जो डिप्लोमा होल्डर होते हैं इस कोर्स के, ये यूजुअली अपॉइंट होते हैं पोस्ट ऑफ इंजीनियर, इंजीनियर की post, assistant engineer and assistant manager, engineer etcetera in sugar and allied industries. तो इस कोर्स को करने के बाद जो जॉब मिल सकती है वो इंजीनियर, असिस्टेंट इंजीनियर और असिस्टेंट मैनेजर इंजीनियर के रूप में in sugar and allied industries, sugar और एलाइड इंडस्ट्रीज में। और इस कोर्स की जो फीस है, कोर्स है ये post graduate diploma course of associateship of National Sugar Institute in sugar engineering, other than SC ST candidates के लिए 2800, SC ST candidates के लिए 2000, फॉरेन नेशनल्स PIOs candidates के लिए 12,000।
तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ। इसमें मैं आपको इसका जो एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस है इसके बारे में भी बताऊंगा। जब 2023 का इंफॉर्मेशन आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, तो उसमें इंपॉर्टेंट डेट्स और अदर इन्फॉर्मेशन होगी इंडियन कैंडिडेट्स, फॉरेन कैंडिडेट्स के लिए, तो उसमें डिटेल्स सब दी जाएंगी कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं। 2023 में ये 10 अप्रैल को आया था और लास्ट डेट 26 मई को थी। और जो एंट्रेंस एग्जाम है ये 25 जून को हुआ था 2023 के लिए। अब ये 2024 के लिए आएगा, तो अप्रैल से ये स्टार्ट हो जाते हैं। तो 10 अप्रैल 2024 को नोटिफिकेशन आ सकता है। और इसका जो एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस है, एंट्रेंस एग्जाम के बेस पर यहाँ एडमिशन होता है। Syllabus for entrance examination ANSI sugar engineering course 2023 का ये सिलेबस है। जो ANSI SE sugar engineering course है, mechanical engineering and production engineering section A में जो टॉपिक है वो है mechanical engineering and production engineering. तो इसके बारे में मैं बता रहा हूँ। Mechanical engineering and production engineering section A में फर्स्ट पे है थर्मोडायनेमिक्स, सेकंड पे हीट ट्रांसफर, थर्ड पे कंबंशन ऑफ फ्यूल्स, फोर्थ पे properties of steam, steam generators, steam turbines and condensers, fifth पे internal combustion engines, air compressors, gas turbines, six पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिजाइन, सेवन्थ पे मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी, एट्थ पे computer aided manufacturing and manufacturing automation. Next topic है electrical engineering section B. Section B में फर्स्ट टॉपिक है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, सेकंड है एसी फंडामेंटल्स, थर्ड है एसी सर्किट्स, फोर्थ है डीसी जनरेटर्स, फिफ्थ है डीसी मोटर्स, सिक्स है ट्रांसफार्मर, सेवेंथ है इंडक्शन मोटर्स, एट है अल्टरनेटर, नाइन्थ है पावर सिस्टम कंपोनेंट्स, टेंथ है transmission and utilization of electricity. Question paper will consist of two sections. Two sections में क्वेश्चन पेपर होता है, that is mechanical engineering and production engineering weightage 60% and electrical engineering weightage 40%। तो जो क्वेश्चन पेपर होता है ये दो सेक्शन होते हैं इसके, मैकेनिकल इंजीनियरिंग और प्रोडक्शन इंजीनियरिंग वेटेज होता है 60% and electrical engineering weightage 40%। Each section will be of equal marks. In each section question shall be of objective, short answer and long answer type. तो हर एक सेक्शन में जो क्वेश्चंस होते हैं वो ऑब्जेक्टिव, शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर टाइप होते हैं। Candidates may attempt all the sections, तो सभी सेक्शंस को कैंडिडेट्स अटेम्प्ट कर सकते हैं।
तो इस वीडियो में इंफॉर्मेशन दी गई है national sugar institute Kanpur के जो कोर्स होता है sugar engineering job oriented course होता है, इसके बारे में बताया गया है। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कोर्स का स्कोप, कोर्स की फीस और कोर्स के जो एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस है इसके संबंध में जानकारी दी गई है। और जो candidates national sugar institute Kanpur के अलग अलग कोर्सेज के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, NSI ST, NSI SC, DFAT, DSPMM, DIPC, DQCES, SECC, SBCC, CCQC, और इसके लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के PDF notes लेना चाहते हैं, वो 9411513974 पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए एक WhatsApp group बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियोज मिलते रहे और विभिन्न जॉब्स और एडमिशंस के लिए जो नए अपडेट्स आते हैं उसकी जानकारी मिलती रहे। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।